Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं आपको टेन स्टेट्स के अपडेट देने वाला हूँ। इनमें काफी सारे स्टेट के registration स्टार्ट हो गए हैं और कुछ स्टेट के registration स्टार्ट होने वाले हैं। तो पंजाब, उड़ीसा, आईपीयू दिल्ली, झारखंड, आंध्रा, सिक्किम, आसाम, चंडीगढ़, इन आठ स्टेट के registration स्टार्ट हो चुके हैं। त्रिपुरा और जम्मू कश्मीर के registration जल्द ही स्टार्ट होने वाले हैं। इसमें राजस्थान, हरियाणा, बिहार, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल और छत्तीसगढ़, इन स्टेट के अभी registration स्टार्ट नहीं हुए हैं। इनके जल्द ही registration स्टार्ट होने वाले हैं। बाकी स्टेट के जैसे कि यूपी का, एमपी, तमिलनाडु, तेलंगाना, इन सब के registration का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, तो आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। अब सबसे पहले बात करें हम आंध्र प्रदेश स्टेट की, तो आंध्र प्रदेश स्टेट के registration स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी जो वेबसाइट है A P U H S dash U G admissions dot A P T online dot in है। अभी आंध्र प्रदेश में दो प्रकार के registration होते हैं। एक वहां के government कॉलेज के लिए जो आंध्र प्रदेश के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए registration होता है, उसको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कहा जाता है। तो अभी जो registration स्टार्ट हुए हैं वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के registration स्टार्ट हुए हैं। अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ के मैनेजमेंट seat में admission ले सकते हैं, तो मैनेजमेंट के admission अभी स्टार्ट हुए नहीं है, registration अभी स्टार्ट हुए नहीं। जैसे ही registration स्टार्ट होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब जो यहाँ registration स्टार्ट हुए हैं वो 9 अगस्त से स्टार्ट हो चुके हैं और इनकी लास्ट डेट 16 अगस्त 24 है। Fees ओसी और बीसी की 2950 रुपीज है, एससी एसटी की 2360 रुपीज है। इसमें लेट fees का भी प्रोविजन है। अगर आप लेट fees से फॉर्म अप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी, सॉरी, 19 अगस्त 24 सुबह 9 बजे तक लेट fees से अप्लाई कर सकते हैं। लेट fees इन fees के साथ साथ 20,000 एक्स्ट्रा लगती है, यानी कि लेट fees से ओसी और ओबीसी की जो fees रहेगी वो 22,950 रहेगी, एससी एसटी की 22,360 fees रहेगी। Fees Structure आंध्र प्रदेश का एक बार मैं बता देता हूं कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के लिए और मैनेजमेंट के लिए भी। तो कॉफी यहाँ के ऑल government की जो fees है वो 15,000 रुपीज है। all india quota के कैंडिडेट भी अगर इसमें admission लेते हैं government कॉलेज में 15% में ऑल इंडिया MCC के थ्रू, तो भी उनकी fees 15,000 रुपीज है यहाँ पर। अब बात करते हैं हम government medical college में जो जनरल कैटेगरी यानी कि 15,000 उसकी भी है, और सेल्फ फाइनेंस कॉलेज है यहाँ पर जो पिछले साल ओपन हुए थे, मैंने आपको बताया था इसके बारे में पहले वाले वीडियो में। यहाँ के डोमिसाइल कैंडिडेट ही इस सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेज में मैनेजमेंट कोटा में admission ले सकते हैं। 12 लाख fees है उसकी, लेकिन आंध्र प्रदेश कैंडिडेट ही इसमें admission ले सकते हैं। एनआरआई की fees 20 लाख रुपीज है। यहाँ एसवीआईएमएस जो वुमेन कॉलेज है उसकी fees 60,000 है। all india quota से भी उसकी fees 60,000 है। एनआरआई की उसमें 25 लाख रुपीज है यहाँ पर।
अब यहाँ के जो private कॉलेज हैं उनमें जो मैनेजमेंट की seat की fees है वो थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड है और यहाँ के जो कैटेगरी ए के कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के कैंडिडेट हैं, जिनका private में government seat होती है, उनकी sixteen thousand five hundred rupees fees है यहाँ पर। अब बात करते हैं सिक्किम मणिपाल की। सिक्किम मणिपाल एक private medical college है और इसके फॉर्म काफ़ी दिनों से स्टार्ट है और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है अभी 18 अगस्त 24 रखी गई है। इसकी जो fees पड़ती है वो 18 लाख सेवेंटी थाउज़ेंड जनरल कैटेगरी की fees पड़ती है। इस fees पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस पर admission ले सकते हैं इस कॉलेज में सिक्किम मणिपाल में। ध्यान रहे इसकी लास्ट डेट 18 अगस्त 24 है और इसकी जो वेबसाइट है वो है S M U dot E D U dot in, इस पर आप registration कर सकते हैं। आईपी यूनिवर्सिटी दिल्ली, जिन बच्चों ने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से कर रखा है वो इसके लिए एलिजिबल हैं जनरल कैटेगरी के लिए। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, वो शेड्यूल पोस्टपोन्ड होके अभी जो शेड्यूल है वो registration का 5 अगस्त से 16 अगस्त तक है। इसकी जो वेबसाइट है वो I P U dot admissions dot nic dot in है। इसमें दो प्रकार के registration होते हैं, एक application form फिल किया जाता है Counseling के लिए, दूसरा registration होता है। तो जैसे ही आपने अगर application form फिल करना है तो उसकी fees 1500 है। ये पहले भी एप्लीकेशन फिल किए जा चुके हैं, अगर किसी ने नहीं किया है तो फिर से फ्रेश registration कर सकता है 5 से 16 अगस्त तक। और उसके बाद में दूसरा registration होता है Counseling के लिए, जो हर एक कैंडिडेट को करना होता है, जिसने पहले registration कर रखा है उसको भी करना है वन थाउज़ेंड रुपीज fees पे करके, और जो अब कर रहे हैं उनको भी Counseling के लिए registration करना है, उसकी डेट भी 5 अगस्त से 16 अगस्त तक है। यहाँ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, वो ऑनलाइन ही होता है। जनरल कैटेगरी को छोड़ के बाकी सारी कैटेगरी का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, वो 6 से 20 अगस्त तक होगा। ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करते समय आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं यहाँ पर। अब बात करेंगे कर्नाटका की, तो कर्नाटका स्टेट का registration की जो डेट है वो आज दो बजे तक एक्सटेंड हुई है। मैं इसके साथ साथ और भी कंडीशन बता देता हूं कि यहाँ पर अभी जिन बच्चों ने registration कर दिया है और वो क्लास ए और वाई के अंदर एनआरआई और सेंट जोन में कैटेगरी टू से एट तक का रिजर्वेशन लेना चाहते हैं, वो कैंडिडेट ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाएंगे के ये ऑफिस में, और उसकी डेट 12 से 13 अगस्त 2024 रखी गई है। जो बाकी कैंडिडेट्स हैं, क्लोज वाई वाले हैं, अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं और private यहाँ के medical college में admission लेना चाहते हैं, तो उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन ही होगा उनका, और वो अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं जो लिंक दिया हुआ है। जिन्होंने पहले registration कर रखा है वो भी उसी लिंक से स्लिप डाउनलोड कर लें, उनको बेंगलोर जाने की आवश्यकता नहीं है। फिर से आपका कंफ्यूजन दूर कर देता हूं, जो private में admission लेना चाहते हैं, अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, उनको उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन ही होगा और वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन आपको डाउनलोड करना पड़ेगा वेबसाइट से जो लिंक दिया गया है। अगर आप सेंट जॉन में दो से आठ तक कैटेगरी का लाभ नहीं लेना चाहते, रिजर्वेशन कैटेगरी का, और एनआरआई कैंडिडेट की seat नहीं लेना चाहते, तो आपको बेंगलोर जाने की आवश्यकता नहीं है, वो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन होगा। सेंट जॉन में जो दो से आठ कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उन, उनको वेरिफिकेशन के लिए वहाँ जाना है। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जो अदर स्टेट के हैं और सेंट जॉन में कोई कैटेगरी का लाभ नहीं लेना चाहते, उनको भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है, उनको भी seat मिल जाएगी सेंट जॉन में जो टेन सीट्स हैं। अब इसकी चॉइस फिलिंग की बात करें, जो पहले इन्होंने शेड्यूल दे रखा था नौ से इलेवन को दे रखा था, इलेवन अगस्त तक दे रखा था, लेकिन इलेवन अगस्त तक अभी मुश्किल है क्योंकि अभी जो है वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन चल रहा है, इसका दोबारा शेड्यूल आएगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे इसके बारे में। अब आगे बात करते हैं पंजाब स्टेट की। पंजाब स्टेट के registration स्टार्ट हो गए हैं, चॉइस फिलिंग भी इसकी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसके जो ऑनलाइन फॉर्म की लास्ट डेट है वो 15 अगस्त 24 है और fees डिपॉजिट की लास्ट डेट 16 अगस्त है। यहाँ पांच हजार रुपए fees ली जाती है और रिजर्व कैटेगरी से यहाँ पच्चीस सौ रुपए fees ली जाती है यहाँ पर। अब इसमें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की डेट 16 से 18 अगस्त तक है इसमें, और फर्स्ट Counselling का जो शेड्यूल है चॉइस फिलिंग 10 अगस्त से लेकर 24 अगस्त तक है और इसमें रिजल्ट 28 अगस्त को आ जाएगा। यहाँ पर फिजिकल रिपोर्टिंग 31 अगस्त से 5 नवंबर तक है, सॉरी 5 सितंबर तक है यहाँ पर। तो ये पंजाब का शेड्यूल है। अब चंडीगढ़ का शेड्यूल मैं आपको बता देता हूं। जो चंडीगढ़ का शेड्यूल है वो चंडीगढ़ के लिए फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, 16 अगस्त लास्ट डेट है इसके एप्लीकेशन की और इसमें ऑफलाइन Counselling होती है तो 28 अगस्त को यहाँ Counselling होगी mbbs के लिए, bds के लिए 29 अगस्त को होगी। इसकी जो फॉर्म फिल करने की वो डेट है वो मैंने आपको बता दी है और ये इसका लिंक है जी one sixty four point one double zero dot one eighty five dot twenty one oblique user dash details detail M B B S dot A S P X, ये इसकी साइट है, इस पर आप registration कर सकते हैं। चंडीगढ़ स्टेट के जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वो यहाँ registration कर सकते हैं जिन्होंने टेंथ इलेवन ट्वेल्थ चंडीगढ़ से कर रखा है। अभी हम बात करते हैं आसाम स्टेट की। तो आसाम स्टेट में जो आसाम की वेबसाइट है वो D M E dot Assam dot G O V dot in है। इसके registration 21 अगस्त से स्टार्ट होंगे, 23 अगस्त लास्ट डेट रहेगी। चॉइस फिलिंग 24 अगस्त से 26 अगस्त रहेगी और इसमें जो रिजल्ट आ जाएगा वो 29 अगस्त 24 को आ जाएगा रिजल्ट। बाकी आगे का शेड्यूल बाद में दिया जाएगा। उड़ीसा स्टेट की बात करें तो उड़ीसा की जो वेबसाइट है O J double E dot nic dot in है। इसके registration स्टार्ट 10 अगस्त से लेके स्टार्ट हो चुके हैं, 14 अगस्त इसकी लास्ट डेट है यहाँ पर।
और फाइनल मेरिट लिस्ट 20 अगस्त को आ जाएगी यहाँ पर। इसके बाद आगे का शेड्यूल बाद में दिया जाएगा। झारखंड स्टेट के भी registration स्टार्ट हो गए हैं। झारखंड स्टेट में दो प्रकार से registration होते हैं। पहले registration होता है, फिर Counseling के लिए registration अलग से होता है। तो application form फिल किए जाएंगे, इसके 17 अगस्त 2024 तक, स्टेट मेरिट 20 अगस्त तक आ जाएगी। पाँच सौ रुपए general EWS BC one BC two category को देना है। S C S T female candidate को यहाँ टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज देना है। अब यहाँ Counseling के लिए registration करना है, वो ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से लेकर के ट्वेंटी सिक्स अगस्त तक कर सकते हैं आप इसमें। और इसमें second राउंड का जो अलॉटमेंट है वो आ जाएगा इसमें 29 अगस्त को। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 5 सितंबर रहेगी। second राउंड का भी शेड्यूल दे दिया गया है यहाँ। 7 तारीख तक आप न्यू कैंडिडेट registration कर सकते हैं और मेरिट लिस्ट 10 सितंबर तक आ जाएगी यहाँ। सॉरी 7 सितंबर तक registration कर सकते हैं, 10 सितंबर तक मेरिट लिस्ट आ जाएगी और इसका जो अलॉटमेंट लेटर आएगा वो 20 सितंबर को आ जाएगा। 26 लास्ट डेट रहेगी admission की। थर्ड राउंड का शेड्यूल भी आ गया है, 29 सितंबर तक registration कर सकते हैं और इसका जो रिजल्ट आएगा वो ट्वेल्थ अक्टूबर तक आ जाएगा। लास्ट डेट एटीन अक्टूबर रहेगी। स्ट्रे का भी शेड्यूल है, सेवनटीन्थ अक्टूबर तक registration कर सकते हैं और इसमें 25 को रिजल्ट आ जाएगा, 25 अक्टूबर को रिजल्ट आ जाएगा। जो इसकी Counseling की fees है वो one thousand rupees general EWS BC one BC two के लिए, S C S T female category के लिए 5000 है। और इसमें जो सिक्योरिटी डिपॉजिट होती है वो twenty thousand U R E W S के लिए है और ten thousand S C S T O B C और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए government की कंडीशन में। अगर private में admission लेना चाहते हैं तो 2 लाख रुपए mbbs के लिए, bds के लिए 1 लाख रुपीज है यहाँ पर। स्ट्रे में अलग से 50,000 यहाँ डिपॉजिट होते हैं। अब त्रिपुरा स्टेट की बात करें तो त्रिपुरा स्टेट में मेरिट लिस्ट जारी कर दी है। अगर इस मेरिट लिस्ट में त्रिपुरा स्टेट के जो डोमिसाइल कैंडिडेट है उनका नाम नहीं है तो वो 14 अगस्त तक अपने डॉक्यूमेंट से सेंड कर सकते हैं, उनका नाम इस लिस्ट में ऐड हो जाएगा। तो इस प्रकार से मैंने आपको 10 स्टेट्स के बारे में अपडेट बता दिया है। जे एंड के स्टेट की भी मेरिट लिस्ट पब्लिश हो गई है और आगे का शेड्यूल अभी जल्द ही जारी हो जाएगा। अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो MCC यानी all india quota, state, ayush, veterinary, इन सभी के लिए हमारी बुक अवेलेबल है। इसमें जो फैसिलिटी है वो 24 Counseling के लिए चॉइस लिस्ट दे रखी है इसमें। इसके बाद में round wise, category wise cut off दे रखी है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिल सकता है इस बार। AIIMS, JIPMER, central pool quota, counselling process को समझाया गया है फ्लो चार्ट से।
ऐसे ही स्टेट में ये सारी फैसिलिटी दी गई है। हर एक स्टेट के बारे में अच्छी तरह से समझाया गया है इसमें। हर एक स्टेट का Counseling प्रोसीजर अलग है तो उसके बारे में भी समझा दिया गया है। ayush वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। इन बुक्स को आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। तो ये जानकारी थी सभी स्टेट्स की अपडेट के बारे में। वो मैंने अभी तक आपको दे दिया है कि आज तक किस किस स्टेट के registration स्टार्ट हो गए हैं, किस किस के registration स्टार्ट नहीं हुए हैं। इसके मैंने प्रीवियस वीडियो भी बना रखे हैं, तो आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। जैसे ही अदर स्टेट के बारे में जानकारी मिलेगी, उनके registration स्टार्ट होंगे या कोई भी अपडेट मिलेगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।